इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे गाईज कि समाल जैस्टेशनल सेक क्या होता है क्या समाल जैस्टेशनल सेक का दिखाई देना प्रेगनेंसी में अच्छा होता है या नहीं और आखिर समाल जैस्टेशनल सेक हम कब बोलते हैं कि आपको समाल जैस्टेशनल सेक है तो इ तो गाइस देखिए जब प्रेगनेंसी का अल्ट्रा साउंड किया जाता है तो हमें प्रेगनेंसी की जो पहली जहलक दिखाई देती है उसे जैस्टेशनल से कहते हैं यह जैस्टेशनल से क्या होता है यह जैस्टेशनल सेक प्रेगनेंसी की पहली दिखाई देने वाली जिल् medically इसे एक sack कहा जाता है जिसके अंदर एक type का fluid भरा होता है जिसे amniotic fluid कहते हैं इस gestational sack का size pregnancy के लगबग 28 दिन के बाद 1 mm per day के हिसाब से increase होता है अब हमारा जो topic है कि gestational sack का size है वो आपको small करके mention किया है उसका मतलब ये हुआ कि जो हमने expect किया था gestational sack का size वो उतना ना होकर हमारी expectation से कम आया है सो मान लीजिए जैसा मैंने आपको अभी बताया कि gestational sack का size 28 दिन के बाद 1 mm per day के हिसाब से increase होता है और मान लीजिए कि आपने 6 सब्तापर ultrasound कराया तो इस हिसाब से आपके gestational sack का size 14 mm होना चाहिए अब हम लोग नहीं ultrasound किया उसमें आपका gestational sack 2 mm आ रहा है और आप sure हो कि आपकी जो last period date थी उसके according आपकी pregnancy 6 सब्ताप ही है तो आपको diagnose किया जाएगा कि small gestational sack साथ ही जब हमें fetal pole दिखाए देता है तो उसके बाद हमें CRL मिजर करने का भी option मिल जाता है तो इस CRL का size gestational sack के size से 5 mm कम होना चाहिए मतलब अगर CRL 5 mm है तो gestational sack का size कम से कम 10 mm या उससे जादा होना चाहिए लेकिन अगर CRL का size 5 mm है और gestational sack का size 8 mm या 7 mm है तो आपको diagnose किया जाएगा small gestational sack करके तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद